दोस्तों, बॉलीवुड इंडस्ट्री की एवरग्रीन एक्ट्रेस rekha उन चंद अभिनेत्रियों में से एक रही हैं जिन्होंने जब जब पर्दे पर अपना कदम रखा है तब तब उन्होंने दर्शकों का दिल जीतकर ही दम लिया है और साथ ही कंधे से कंधा मिलाकर हर सफर में बॉलीवुड इंडस्ट्री के सुपरस्टार्स को भी बराबर की मात दी है और खुद को टॉप लिस्टेड एक्ट्रेस बनाया है। तभी तो आज शायद ही ऐसा कोई शख्स हो जो इन्हें ना जानता हो। लेकिन दोस्तों, भले ही rekha एक खुली किताब की तरह सभी के सामने आ चुकी हो, पर आज भी इनकी असल ज़िंदगी से जुड़े ऐसे चार बड़े रहस्य हैं जिनके बारे में अगर आप भी सुनेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे। तो चलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको rekha की असल ज़िंदगी से जुड़े उन चार रहस्यों के बारे में बताते हैं, तो बने रहें हमारे साथ वीडियो में अंत तक। rekha की ज़िंदगी का पहला रहस्य, शायद ही आपको पता होगा कि जब एक बार साल उन्नीस सौ उनहत्तर में rekha और विश्वजीत फिल्म अनजाना सफर में साथ काम कर रहे थे, तब फिल्म में किसिंग सीन के दौरान कट बोले जाने के बाद भी विश्वजीत इन्हें किस करते रहे और इस तरह यह फिल्म रिलीज होने से पहले ही सुर्खियों की वजह बन गई, जिसके चलते इस सीन पर किसिंग क्रेसेस ऑफ इंडिया नाम की बुक भी लिखी गई है। rekha की जिंदगी का दूसरा रहस्य, अभिनेत्री rekha की जिंदगी का दूसरा रहस्य विनोद मेहरा के साथ इनकी शादी है, जिसके साथ इनके खूब चर्चे रहे। हालांकि rekha ने इन बातों को झूठ बताया, पर दोनों ने कोलकाता में शादी की थी और शादी के बाद जब विनोद अपनी नई नवेली दुल्हन rekha को लेकर घर पहुंचे तो विनोद की मां कमला मेहरा ने rekha को बहू मानने से इनकार कर दिया था। इतना ही नहीं, कहा तो ये भी जाता है कि जब rekha उनके पैर छूने के लिए झुकी तो उन्होंने उन्हें चप्पल से मारा था। rekha की जिंदगी का तीसरा रहस्य, अभिनेत्री rekha ऑन स्क्रीन के साथ साथ ऑफ स्क्रीन भी अपनी मांग में सिंदूर लगाती हैं, जिन्होंने कहा कि उन्हें सिंदूर लगाना पसंद है। मगर साल उन्नीस सौ अस्सी में हुई ऋषि कपूर और नीतू सिंह की शादी में जब ये पहली बार अपनी मांग में सिंदूर भरकर पहुंची, तब पूरी इंडस्ट्री में तहलका मच गया था। उस दौरान rekha महानायक अमिताभ बच्चन के साथ रिलेशनशिप को लेकर सुर्खियां बटोर रही थी और इसी वजह से उनकी मांग के सिंदूर की वजह अमिताभ बच्चन को बताया जा रहा था। और कई बार तो ये भी कहा गया कि rekha की मांग में संजय दत्त के नाम का सिंदूर है। rekha की जिंदगी का चौथा रहस्य, बॉलीवुड इंडस्ट्री की सदाबहार एक्ट्रेस rekha बॉलीवुड की वो अभिनेत्री रही हैं जिन्हें पर्सनल लाइफ में कभी पति का सुख नहीं मिला। इन्होंने विनोद मेहरा से शादी तो की थी, लेकिन कुछ समय बाद ही विनोद मेहरा इस दुनिया से चल बसे। शादी के बाद इन्होंने बिजनेसमैन मुकेश अग्रवाल के साथ घर बसाया, पर अफसोस मुकेश अग्रवाल ने भी शादी के केवल एक साल बाद ही खुदकुशी कर इस दुनिया को अलविदा कह दिया था। तो दोस्तों, rekha की ज़िंदगी से जुड़े इन चार रहस्यों के बारे में आप क्या कहना चाहोगे? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी दिलचस्प खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।